पॉली का प्रश्न है, TarotCards एनर्जी क्लीनिंग कैसे होती है, शफल करना काफ़ी है? मैंने ये पहले भी ये प्रश्न जो है कवर करा था पॉली, उसके अंदर ये है इम्पोर्टेंट जानना कि क्लीनिंग जो है वो कार्ड से भी ज़्यादा जो है हमारी खुद की जो है हमें इम्पोर्टेंट है कि हम अपने आप को क्लेंस रखें। कि जब हम किसी का और रीडिंग करने वाले हैं, क्या हम एक ऐसी स्टेट में हैं, क्या हम एक ऐसी न्यूट्रल स्टेट में हैं जहाँ पे हमने अपने आप को बीच में नहीं लाए, कि जहाँ पे हमारी एनर्जी जो है ऑप्टिमम लेवल पे काम कर रही है, जहाँ पे जो है एक, एक ध्यान की स्थिति जो है आपके साथ बनी हुई है, जहाँ पे जो है आपके अंदर कोई टेंशन, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन की कोई स्थिति नहीं है। जब आप फिजिकली, मेंटली, स्पिरिचुअली जो है एक्टिव हो। जब हम किसी के लिए रीडिंग करने वाले हैं, वो एक तरह का जो है हम अलाउ कर रहे हैं उस डिवाइन सोर्स को अपने थ्रू जो है बात करने के लिए, और वो तभी घटेगा पॉली कि जब हम अपने आप को बिल्कुल बीच में से हटा देते हैं, एक बिल्कुल एक प्योरिटी का जो है एक लेवल अपने अंदर क्रिएट कर लेते हैं। जब हमारे अंदर वो प्योरिटी का लेवल क्रिएट हो जाता है तो बहुत नेचुरली फिर आप कुछ भी टच करोगे, फिर वो चाहे कार्ड्स हों, आपके कपड़े हों, कुछ भी हो, आप जिस चीज़ को हाथ लगाओगे उसके अंदर जो है डिवाइन इंटरवेंशन हो जाती है। और जिसका ये मतलब हुआ कि कार्ड्स की जो क्लेंजिंग है वो बहुत नेचुरली जो है वो घट जाती है। तो टैरो कार्ड की क्लेंजिंग से सिर्फ एक ही चीज़ बात समझने की है कि टैरो कार्ड की क्लेंजिंग से ज़्यादा वो जो, जो बात की जाती है, एम्फेसिस जो है, वो जो सारे जो रिचुअल्स हैं जो क्लेंजिंग के, कि आप ओम का उच्चारण करें या फिर जो है उसको अगरबत्ती दिखाएं या फिर जो है आप डिफरेंट डिफरेंट मंत्रास का उपयोग करें, उसका पर्पस यही है कि कैसे जो है आप अपने आप को क्लेंस कर लें। कार्ड्स तो एक न्यूट्रल स्टेट है उसकी, कार्ड्स में क्या ऊर्जा होगी, कार्ड्स की ऊर-, कार्ड्स जो है आपकी एक्सटेंशन है। अगर आपके अंदर जो है दुख की ऊर्जा जो है भरी हुई है, तो जब आप अपने कार्ड्स को हाथ लगाओगे तो उसके अंदर भी जो है दुख की ऊर्जा हो जाएगी और वही दुख जो है दूसरे को ट्रांसफर हो जाएगा। आपके अंदर जो है सुख की अवस्था है, आपके अंदर जो है एक, एक आनंद की अवस्था अगर घट रही है, अगर आप उस, उस स्थिति में जो है कार्ड्स को हाथ लगाओगे तो, तो कार्ड्स जो है उसमें जो है आपकी आनंद की ऊर्जा जो है वो भर जाएगी और फिर वही आनंद जो है दूसरे को बढ़ जाएगा। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने अंदर जो है अपने आप को एक ऑप्टिमम स्टेट में, एक ब्यूटीफुल स्टेट में रखें रीडिंग करने से पहले। और अगर लगे कि रीडिंग जो है अगर आपको लगता है कि you are not fit at that moment, अगर आपको लगे कि आपको जो है कि आप दुख में हैं, पीड़ा में हैं, परेशानी में हैं, तो अच्छा ये हो कि वो रीडिंग अवॉइड की जाए, अच्छा ये हो कि वो रीडिंग ना करी जाए, क्योंकि आप जाने अनजाने जो है उस दूसरे व्यक्ति को जो है कंफ्यूजन दे देंगे, दुख दे देंगे, तकलीफ दे देंगे और अननेसेसरी आपके लिए एक कर्मा हो जाएगा। उससे बचने के लिए बेस्ट ये है कि आप अपने अंदर उसको तब उस चीज़ को बांटें जब आप अपने अंदर एक, एक सुखी अवस्था में हो। बस इस चीज़ को ध्यान रखना है पॉली, बाकी सब कुछ ठीक है। और जिसका ये अर्थ हुआ कि जैसे ही हम अपने आप को क्लेंस कर लेते हैं तो कार्ड्स भी अपने आप क्लेंस हो जाते हैं।